दोस्तों सलाम और नमस्कार, मैं आपका दोस्त आसिफ आपका स्वागत करता हूं अपने channel MJ fly ash bricks पे। fly ash ईंट से जुड़ी हर एक जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मैंने देख के पता चला चल गया होगा कि आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं कि वो fly ash ईंट जो होती हैं वो कमज़ोर क्यों होती हैं और उसमें टूट फूट जो होता है वो क्यों होता है और उसको कैसे दूर किया जा सके। तो सबसे पहले हम बात इसमें हम जो करेंगे तो इसमें कैटेगरी वाइज बांट के करेंगे कि मशीन की वजह से क्या दिक्कत होता है, रॉ मटेरियल की वजह से क्या दिक्कत होता है। तो चलिए हम टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, fly ash bricks कमज़ोर किन कारणों से होता है, इसको चार कैटेगरी में बांटते हैं हम। पहला अपना जो कैटेगरी होता है वो होता है मशीन का कमी, दूसरा कैटेगरी होता है मजदूर का कमी, तीसरा कैटेगरी होता है कच्चे माल की में कमी और चौथा होता है क्यूरिंग। दोस्तों अब मैं आपको बताता चलूँ कि मशीन के किन कमियों के कारण से ईंट कमज़ोर होता है। तो सबसे पहले आता है मैनुअल मशीन। मैनुअल मशीन का मतलब होता है manual press machine. Manual press machine की वजह से पार्टिकल एक दूसरे से कॉम्पैक्ट नहीं हो पाते हैं, नज़दीक नहीं आ पाते हैं, जिसकी वजह से ईंट कमज़ोर होता है। इसलिए मैं आपको मना करूंगा कि मैनुअल प्रेस मशीन यूज़ ना करें। दूसरा है अपना mixer without moulder. Mixer without moulder में होता है कि लम्स बनता है, जिसमें मूलर नहीं होता है उस मिक्सर में लम्स बन जाता है और लम्स जब कैविटी में जाता है तो वहाँ पे एयर बनता है और उस, उस एयर गैप की वजह से अपना ईंट के अंदर खाली जगह रह जाता है और इसकी वजह से ईंट कमज़ोर होती है। ठीक है, तीसरा है लो प्रेशर। जब हम हाइड्रोलिक प्रेस यूज़ करते हैं मशीन में तो हाइड्रोलिक प्रेस में ऐसा होता है कि अगर कम प्रेशर की मशीन है तो वो ऐसा कॉम्पैक्ट वो जो अपना बाइंडर मटेरियल सीमेंट हम लोग यूज़ करते हैं वो सैंड और fly ash इन दोनों को कॉम्पैक्ट नहीं कर पाता, पकड़ नहीं पाता है, एक दूसरे के नज़दीक नहीं आ पाता है। ठीक है, इसकी वजह से ईंटें कमज़ोर होती हैं। ठीक है, इस वजह से मैं लो प्रेशर, मैं आपको बता दूं एग्जैक्ट प्रेशर कितना होना चाहिए, वो 9 से 12 टन प्रति ब्रिक्स होना चाहिए। ठीक है, कैविटी अलाइनमेंट हाई प्रेशर की वजह से कई बार ऐसा होता है कि कैविटी थोड़ा बहुत मुड़ जाता है, जिसकी वजह से मशीन से जब ईंट निकलती है उसी क्रम में अगर टूट रहा है तो उसमें कैविटी का अलाइनमेंट का भी इशू हो सकता है। अपना ये नेक्स्ट पॉइंट है bottom press machine. Bottom press machine में होता यह है कि जब बॉटम प्रेस यानी कि नीचे से प्रेस, तो नीचे से प्रेस करने के बाद में जब पानी थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है मिक्सर में तो वो क्या होता है, चिपकता है। ठीक है, तो चिपकने की वजह से ईंट क्या होता है कि टूटने लगती हैं। इस वजह से बॉटम प्रेस का यूज़ ना करें। अब हम बात करेंगे अनस्किल्ड ऑपरेटर। दूसरा अपना पॉइंट था वो अनस्किल्ड ऑपरेटर का था। तो देखिए, नीम हकीम खतरे जान आपने सुना ही है कि अगर किसी को कम नॉलेज होगा तो वो आपके लिए जान का खतरा बन सकता है। ठीक वैसे ही अगर आपका ऑपरेटर स्किल्ड नहीं है, अनस्किल्ड है, तो आपकी ईंटें मिक्स वो सही से नहीं करवा पाएगा, वो मशीन से सही नहीं, मतलब मशीन में कहाँ कमी है, किस वजह से क्या हो रहा है वो नहीं देख पाएगा। इस वजह से मैं आपको प्रेफर करूँगा कि स्किल्ड ऑपरेटर रखें। ठीक है, इसके बाद से हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वो है रॉ मटेरियल की, किन रॉ मटेरियल की वजह से अपनी ईंट कमज़ोर होती है।
रॉ मटेरियल की किन कमियों के कारण से अपनी ईंट कमज़ोर होती हैं? तो सबसे पहला पॉइंट है Ash quality, दूसरा पॉइंट है Sand quality, तीसरा पॉइंट है Cement quality. ठीक है, इस, इन तीनों के लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर इसमें मैं इनका डिटेल बताऊंगा आपको तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएंगी। ठीक है, अब इसके बाद से आता है अपना सीमेंट परसेंटेज। सीमेंट परसेंटेज हम आठ से बारह परसेंट तक रख सकते हैं। ठीक है, आठ परसेंट उस सूरत में रख सकते हैं हम कि जब हमारा fly ash ही होना चाहिए, बॉटम ऐश नहीं होना चाहिए, या फिर अपना अनबर्न्ड कोल नहीं होना चाहिए। ठीक है, सैंड जो हम रखते हैं वो तीन से चार एम एम होना चाहिए। वाइब्रो बेस्ड मशीन होनी चाहिए जिसकी प्रेसिंग कैपेसिटी पर ब्रिक्स नौ से बारह टन का होना चाहिए, या फिर आप उसमें केमिकल यूज कर रहे हैं तब इन अगर चार सूरतें हैं तब आप आठ परसेंट सीमेंट दें। ठीक है, अन्यथा आपको दस परसेंट नॉर्मल में रखना पड़ता है। ठीक है, और अगर आपका प्रेसिंग कैपेसिटी कम है, fly ash आप कम डाल रहे हैं, ठीक है, और fly ash का परसेंटेज कम कर रहे हैं, ठीक है, उस समय आपको बार ग्यारह और बारह परसेंट सीमेंट यूज़ करना होता है। अब हम बात कर लेते हैं वाटर कंटेंट का। तो वाटर कंटेंट आठ से पंद्रह परसेंट होना चाहिए, यानी कि सौ के जी का अगर हम मिक्स तैयार कर रहे हैं तो उसमें आठ से पंद्रह लीटर पानी डाल सकते हैं। आठ लीटर तब डालेंगे कि जब अपना ऑलरेडी सैंड जो है, सैंड में ही अपना मॉइस्चर होता है या फिर वीदर में मॉइस्चर है, ठीक है, तो हम आठ परसेंट डालेंगे। अदरवाइज अगर जैसे जैसे मॉइस्चर उसका कम होगा और वीदर भी गर्म होगा तो हम उसको पानी का कंटेंट बढ़ा सकते हैं। मैक्सिमम हम 15 लीटर 100 केजी के मिश्रण में डाल सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसमें क्यूरिंग का। क्यूरिंग जाने से पहले आपको मैं बता दूं कि सीमेंट तीन चरण में सेट होता है। पहला होता है इनिशियल सेटिंग, जो कि 24 से 48 घंटे में आपको ईंट को मिलता है, और दूसरा होता है पार्शियल सेटिंग, जो कि सात से चौदह दिनों में आपकी ईंट को मिलता है। तीसरा होता है फाइनल सेटिंग, जो, जो कि अट्ठाईस से तीस दिनों में आपको मिलता है। क्यूरिंग का जो जरूरत हमें इनिशियल सेटिंग के बाद पड़ता है, यानी कि 24 से 48 घंटे मशीन से निकलने के बाद से ईंट के क्यूरिंग का जरूरत पड़ता है। क्यूरिंग का जरूरत इसलिए होता है ताकि ईंट में मौजूद ताकि ईंट में अपने मौजूद जो भी सीमेंट का कण है वो वाटर के साथ रिएक्ट कर ले पूरी तरीके से, ताकि आपकी ईंट मजबूत हो जाए, इसलिए क्यूरिंग का ज़रूरत पड़ता है। और देखिए कितना देर वाटर का दें, ठीक है, इसके लिए कोई एक तय सीमा नहीं है, ठीक है, कि कितना देर आपको वाटर देना है, कितना वाटर देना है, ठीक है। एक टेम्परेचर बेस्ड होता है क्योरिंग, टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए होता है क्योरिंग, ठीक है। तो ये टेम्परेचर जो सेट होता है वो 15 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के 15 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर, सॉरी मैंने सेंटीग्रेड बोल दिया, 15 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर के 90 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। और इसी को मेंटेन करने के लिए क्यूरिंग किया जाता है, क्योंकि इसी टेम्परेचर के बीच में वो सीमेंट वाटर के साथ रिएक्ट कर पाता है। अगर इससे कम ज़्यादा हो तो या तो वो प्रोसेस हाइड्रेशन का प्रोसेस स्टॉप हो जाता है या फिर काफ़ी एक्सीड कर जाता है, काफ़ी तेज़ी से होने लगता है, जिसकी वजह से ऋणात्मक प्रभाव पड़ते हैं अपने ब्रिक्स पे। तो वो भी मैं आपको बता दूं कि अगर टेम्परेचर आपका 15 डिग्री फ़ारेनहाइट से कम है तो रिएक्शन रुक जाएगा, और अगर आपका टेम्परेचर 90 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा होता है तो रिएक्शन तेज़ी से होने लगता है और ईंट में क्रैक्स आ जाता है, जो कि आपने देखा भी होगा गर्मियों के दिनों में आता है ज़्यादातर क्रैक्स। ठीक है, तो क्योरिंग मैं गर्मी के टाइम पे आपको प्रेफर करूंगा कि सुबह सुबह तक तो टेम्परेचर मेंटेन होता है रात में ठंडा होने की वजह से, लेकिन वही आप जैसे ही धूप निकलने वाला होता है उस टाइम पे आप क्योरिंग कर दें, और जैसे ही 3-4 बजे शाम के टाइम पे एक बार क्योरिंग कर दें, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हीट ना हो जाए और उसका हाइड्रेशन प्रोसेस काफ़ी तेज़ी से ना होने लगे, इसलिए आप उसको एक सुबह में करें क्योरिंग और एक शाम में करें, शाम में 3 बजे। ठीक है, और इसके अलावा मैं आपको और क्या बताऊं कि गर्म, ठंडे के दिन में जो आप क्योरिंग करें वो एक ही बार करें, वो एनफ है, वो मॉर्निंग के टाइम में करें। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जब तक के लिए लेता हूं मैं आपसे अलविदा। जय हिंद, जय भारत।